आंगन बारी, आंगन बारी की बहनों की स्थिति आप देखिए, आप ममता की स्थिति देखिए, सर मैं वह पॉइंट पर तो बोल रहा हूँ मैं, हमको तीन मेर दीजे सर, ममता, आसा, मैं वह ही कह रहा हूँ सर, रोसया, सर पॉइंट वाइज बात कर रहा हूँ, सर मेरा, सर कर को तीन में दीजे ले सर तब फिर बहुत क्या फाइदा होगा सर मेरा रिक्वेस्ट क्या है मेरा रिक्वेस्ट है आपका रिक्वेस्ट बताईए कि बिहार में जो मैं आंगन बारी कि किसकी बात कर रहा हूं सर एक बीजगा डलीत और आदिवासी के में OTF नहीं है आप चलके चांच कर लीजिए जनल योजरा लगबग बरबाद हो चुका है सर एस्मार्ट सर एस्मार्ट मीटर बिजली सर दो मिनट घरी देख लीजिए सर दो मिनट घरी देख लीजिए सर एस्मार्ट मीटर बिजली सर वन नेसन वन एजुके सन वन एजुके सन वन हैग और वन नेसन वन हैं था मैं सर व्मरी बातो हो या सर शारा इडिया के जो वरकर सारा व इंडिया के जो ग्राग सारूस Thank you Mr. Premachandran, thank you Mr. Chairman sir for uproading me this opportunity to take part in the discussion thank you sir thank you sir thank you sir thank you और सार्भोमिक्ता का एक ने सर्गीक दर्सन है शीव की वो पंक्ती आत्म मोक्षार्थम जगत हिताइचो संपुर्ण विश्टुका और बानव का कल्यान और खुद के मोक्ष की कल्पना हमारे अराध गुरू सीव ने इसी पंक्ती से अपने जीवां धर्सन की सुरुबात की थी और यह जो देश है ना यह अध्यात्मिक्ता पर है यह कंप्लिट किसी धर्म या किसी मजभ पर अधारी देश नहीं है यह मानविय मुल्यों के लिए जाना जाता है संद की एदी बात करूँगा तो राम क्रिस्न परभंस विवे कानंद कबीर बाल मिकी संद रविदास हम संद उसको कहेंगे मैं सभापती मौद है शुरू करूँगा जाती जनगर्णा से हमारी सरकार जब थी तो उन्होंने जाती जनगर्णा का निरने लिया और बिहार में जब जाती जनगर्णा की शुरुवात ही ललन बाबु नहीं है अभी नहीं तो मैं उनको सुनाता तो उनमें जो सर्वे आया 98% लोगों के पास लेप्टॉप और कम्प्यूटर नहीं है 96% लोगों के पास भैकिल नहीं है और जो भैकिल है वो यवाई पर है जो भी भैकिल है लगबग 86.2% लोगों के पास एक विगा से नीचे जमीन है कठे में है धूर में है 9.2% लोग हैं जिसके पास कुछ भी जमीन नहीं है लगबग 78.7% लोग हैं जिनके पास फूस का घर है तीन का घर है धीत का घर है उसके पास तक्का मकान नहीं है ना रोजगार है ना नोकड़ी है ना खेत है मजदूरी 280 रुपिया है और वो भी 20 दिन से जादे नहीं करोना के समय मनमोहन सिंग जी के द्वारा लाए हुए जो मजदूरी एक्ट था उसको खत्म करके मजदूर के ताकत को कमजोर किया गया चार सा रुपिया प्रतेख दिन बहस पहले भी हो चुकी थी कि मंड़ेगा छोड़ दीजिए मंड़ेगा का तो बजट घटा दी गई मेरा सवाल सिधा था कि प्रधान मंत्री जी आपके SSV है वर्ड इनको भोलो करते हैं तो फिर कौंग्रेस चलीशा और नहरु इंद्रा और राहुल चलीशा बंद करिये न और अपने पृति इमानदार बनिये न मेरा आपको प्रधान मंत्री जी और बीजेपी को राम पर भरोसा नहीं रहा उनको बीजेपी वाले को प्रधान मंत्री जी पर भरोशा नहीं रहा इन लोगों ने गटबंधन की राजदिती की और जब गट्बंधन के राजदिती पर भी भरोशा नहीं रहा तो प्रधान मंत्री जी ने जे बार भाएस बाइल से लेकर मुझरा तक की बाद पूरे चुनों में एक बार भी हिंदोस्तान के संबिधान की हिंदोस्तान के गरीबों की वार्ड के सबसे ज़ादे गरीब देश पार केपिता चोहाजार और लगभग जो महगाई का कारण है उसमें दलित, आदिवासी, अत्यांत पिछरा जो समाज के सबसे कमजोर तबके के लोग हैं उसमें मैं आपको बता दू कि उनके ठाली में 160 रुप्या वाला दाल नहीं है 120 रुप्या वाली सबजी नहीं है प्रधान मंत्री जी एदि इतने सा सक्त हैं तो मैं यह जरूर जानना चाहूगा कि 84 करोर लोगों को 5 किलो अर्वा चावल आज भी टेक्स के पैसे से क्यों देना पड़ता है मैं साथ हाट मिनट छे बार के मेरा रिक्वेस्ट है मैं उस पर